Hello my dear friends, you all are welcome on my YouTube channel my online classroom. और आज इस वीडियो में जो चैप्टर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ ये है क्लास फिफ्थ का Social Studies का चैप्टर ट्वेंटी है ये, और इसका नाम है nationalism in india. तो इस चैप्टर को चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ जल्दी से। और यहाँ पे देखिए चैप्टर को मैं आपको नोट्स की हेल्प से एक्सप्लेन करने वाली हूँ। नोट्स में सारा सारा इंपॉर्टेंट कॉन्टेंट है, पॉइंट्स वाइज मिलेगा, और साथ ही जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, लाइन्स हैं, ऐसी पॉइंट्स जहाँ से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं एग्जाम में, तो वो हाईलाइटेड भी हैं, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। साथ ही मैं आपको बता दूं कि जब भी आप मेरे चैनल पे विजिट करिए तो आपको इस तरह के और चैप्टर्स के भी नोट्स आपके मिल जाएंगे। आप प्लेलिस्ट ऑप्शन पे जाया करिए और प्लेलिस्ट ऑप्शन पर आपको क्लास वाइज आपके सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन। देखिए चैप्टर का नाम ही है nationalism in india, यानी राष्ट्रीयता की भावना किस तरह से इंडिया में स्टार्ट हुई, देशभक्ति की भावना किस तरह से स्टार्ट हुई, किस तरह से इंडियंस अपने देश के बारे में सोचने लगे, एक जो लव होता है, एक देशभक्ति की भावना होती है, वो कैसे स्टार्ट हुई। इस लेसन में हम जानेंगे गांधी जी का कंट्रीब्यूशन Freedom Struggle में, कि किस तरह से हमें अपनी आज़ादी प्राप्त करने के संघर्ष में किस तरीके का सहयोग मिला, कैसा कंट्रीब्यूशन रहा गांधी जी का। फिर हम जानेंगे रॉलेट एक्ट के बारे में, जलियांवाला बाग मैसेकर के बारे में, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में, और साथ ही हम जानेंगे सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, जिसे हम शॉर्ट में सीडीएम कहते हैं, और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को हम एनसीएम कहते हैं। इसके साथ ही हम जानेंगे साइमन कमीशन कब इंडिया में आया, क्या इसके ड्रॉबैक थे, क्यों इंडियंस ने इसका विद्रोह किया। तो यहाँ से ये सारे इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जहाँ से आपके एग्जाम में आपसे पूछा ही जाएगा। फिर आते हैं हम जानेंगे किस तरह से क्या डिमांड रही पूर्ण स्वराज की, यानी इंडियंस को उनकी पूरी स्वतंत्रता चाहिए थी ब्रिटिशर्स से। वर्ल्ड वॉर सेकंड के बारे में जानेंगे और क्विट इंडिया मूवमेंट के यानी भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में भी हम इस चैप्टर में जानेंगे। देखिए ये जो नेशनलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है ये काफ़ी तीन चैप्टर्स को कवर कर रहा है। तो इससे पहले के दो चैप्टर्स में मैंने इसको एक्सप्लेन किया है, आ, तो उन दो वीडियोस को भी आप देखिएगा। और साथ ही my online classroom science channel भी अवेलेबल है, जहाँ पे आपको साइंस से रिलेटेड आपके सारे वीडियोस मिल जाएंगे, तो वहाँ भी आप विजिट करिए। मैं उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। अब देखिए जो कहानी स्टार्ट होती है नेशनलिज्म की, वो स्टार्ट हो रही है रॉलेट एक्ट से और जलियांवाला बाग हत्याकांड से, ठीक है। तो नाइनटीन नाइनटीन में क्या हुआ, ब्रिटिशर्स ने एक लॉ पास किया था जिसे हम रॉलेट एक्ट के नाम से जानते हैं। इस लॉ के अकॉर्डिंग अब जो ब्रिटिशर्स हैं शक के बिना पे, यानी किसी भी इंडियन लीडर्स पे अगर उन्हें शक होता है कि ये कुछ भी एक्टिविटी क्रिएट करने वाले हैं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, तो वो इस, इस बिहाफ पे क्या करते थे, हमारे जो इंडियन लीडर्स हैं उनको पकड़ के सीधे जेल में डाल देते थे और बिना उन्हें पेश किए हुए कोर्ट में, यानी प्रूफ, जैसे कोई क्राइम प्रूफ नहीं हुआ बट जेल कर दी। तो गांधी जी ने लोगों से बोला कि इस लॉ का हमें अपोज करना है और थर्टीन अप्रैल 1919 को एक पब्लिक मीटिंग थी जलियांवाला बाग अमृतसर में हो रही थी on the orders of General Dyer. और जनरल डायर को ये खबर मिली क्योंकि उस टाइम एक तरह का मार्शल लॉ भी चला हुआ था कि कोई भी अपने घरों से किसी तरह की गैदरिंग नहीं होगी, कहीं इकट्ठे नहीं होंगे। पर जब जलियांवाला बाग में एक तो मेला भी था और उसी टाइम मीटिंग भी चल रही थी, तो ये इन्फॉर्मेशन जब जनरल डायर को मिली कि लोग आपके जो कानून आपने किया है उसको मान नहीं रहे और इकट्ठे हो रहे हैं पार्क में, तो ब्रिटिश सोल्जर्स को ऑर्डर दिया जनरल डायर ने। और जो पार्क का सिर्फ एक ही एंट्रेंस और एग्जिट का गेट था, तो वहाँ पे एक तरह से उसको गेट को ब्लॉक किया गया और 10 मिनट तक फायरिंग स्टार्ट की गई, जिसकी वजह से बहुत सारे जो थाउजेंड्स ऑफ लोग थे वहाँ पे जो मौजूद थे वो मर गए। फिर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट हुआ। गांधी जी ने लॉन्च किया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। उन्होंने लोगों को बोला, पीपल ऑफ इंडिया को, कि अब इंडिया का स्वतंत्र होना बहुत ज़रूरी है। Indians working for the British government resign. इसके साथ ही हर किसी ने, क्योंकि नाम देखिए क्या है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, यानी कॉपरेट ना करना, ब्रिटिशर्स को सहयोग ना करना। तो जो भी ब्रिटिशर्स ऑफिसर्स जो भी गवर्नमेंट में काम करते थे, लॉयर्स थे, उन्होंने मना कर दिया हम ब्रिटिश बिल्डिंग्स में नहीं जाएंगे, हम गवर्नमेंट में काम नहीं करेंगे, रेजिग्नेशन दे दिया। लॉयर्स ने, जो वकील थे, उन्होंने भी कोर्ट से कहा कि हम कोर्ट में नहीं जाएंगे, बॉयकॉटेड मतलब बहिष्कार कर दिया एक तरह से। इंडियन चिल्ड्रंस जो ब्रिटिश गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ रहे थे वो भी नहीं गए पढ़ने, जो टीचर्स थे उन्होंने भी जॉब छोड़ दी। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, फिर चौरी चौरा एक प्लेस है उत्तर प्रदेश में, वहाँ पे ये हिंसा हो गई, ठीक है, वॉयलेंट, क्योंकि गांधी जी का था कि कोई भी मूवमेंट, कोई भी सत्याग्रह होगा तो वो सच के साथ और अहिंसा के पथ पे चलते हुए होगा। बट जब चौरी चौरा उत्तर प्रदेश में जगह जो है वहाँ पे कहीं ना कहीं हिंसा हो गई। क्या हिंसा हुई कि लोग जो थे वो गुस्सा हो गए और उन्होंने जो पुलिस स्टेशन था उसे उसमें आग लगा दी, क्योंकि पुलिस ने भी कहीं ना कहीं लोगों को पीटा था। तो इतने गुस्सा हो गए लोग कि उन्होंने आग लगा दी पूरे पुलिस स्टेशन में और 22 यानी 22 पुलिसमैन जो थे वो जिंदा जल गए। गांधी जी ने इसको कंसीडर किया कि ये जो मूवमेंट था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कहीं ना कहीं फेल हो गया और उन्होंने इस मूवमेंट को बंद कर दिया, क्योंकि उनका था कि अहिंसा के साथ ही कोई विद्रोह किया जा सकता है, हिंसा नहीं होनी चाहिए। पर इस विद्रोह में हिंसा हो गई और इसी वजह से ये मूवमेंट रोक दिया गया। इसके बाद गांधी जी ने नेक्स्ट जो सीडीएम मूवमेंट यानी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च किया 1930 में, और ये एक मैसिव यानी बहुत सारे लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया डिसोबीडियंस मूवमेंट में। सिविल डिसोबीडियंस का मूवमेंट का मतलब था कि जो भी ब्रिटिशर्स ने लॉ बनाए हैं उनको डिसओबे करना।
उन्होंने इंडियंस को बोला कि आप जो भी इन्होंने ब्रिटिशर्स ने टैक्स लगाए हैं उनको मना कर दो कि हम टैक्स नहीं देंगे, स्पेशली जो सॉल्ट टैक्स। ब्रिटिशर्स के टाइम पे बहुत तरह के अलग अलग टैक्स लगा रखे थे उन्होंने हमारे ऊपर। उनमें से एक टैक्स था सॉल्ट यानी नमक पे, यानी जब आप नमक खरीदने जा रहे हो तो नमक पे आपको मतलब बहुत हाई रेट पे नमक आपको मिलेगा, और जहाँ भी नमक बन रहा है, समुद्र से ही नमक बनता है, तो वो एरियाज भी ब्रिटिशर्स ने अपने कंट्रोल में ले लिए थे। सॉल्ट लॉ जब पास हुआ, ब्रिटिशर्स ब्रिटिश ने जब सॉल्ट लॉ लागू किया तो उन यहाँ पे साफ लिखा है कि उन्होंने इंडियंस को फॉरबिड यानी रोक दिया था कि वो अपना मतलब समुद्र से नमक नहीं बना सकते। जितना भी समुद्र से जो भी जहाँ भी जो भी जगह थी जहाँ से नमक बन रहा था वो ब्रिटिशर्स ने अपने कब्जे में ले लिया था। गांधी जी ने डिसाइड किया कि वो इस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट करेंगे, जिससे कि ब्रिटिशर्स के जो ये अनजस्ट लॉ हैं, ये फालतू के जो लॉ उन्होंने लगा दिए, उसे वो ख़त्म कर सकें। इसके बाद उन्होंने ऑर्गेनाइज एक पीसफुल मार्च यानी एक पीसफुल यात्रा स्टार्ट की साबरमती आश्रम से, जो कि अहमदाबाद में है, और डांडी एक कोस्टल विलेज है जो समुद्र के किनारे बसा हुआ है, जहाँ पे नमक काफ़ी रहता है, तो वहाँ पे वो गए। और ये जो मार्च था नंबर ऑफ पीपल्स में पार्टिसिपेट किया इस मार्च में, और इसको हम डांडी मार्च के नाम से भी जानते हैं। डांडी मार्च इसलिए कहते हैं क्योंकि डांडी गांव तक वो पहुँचे थे, और फाइनली जब वो डांडी में पहुँचे, उस कोस्टल विलेज में, समुद्र के किनारे वाले गांव में, तब उन्होंने salt was made by evaporating sea water, और सी वाटर जो इवेपोरेट हो रहा था उससे उन्होंने सॉल्ट जो था बस उसको अपने हाथ में एक तरह से ले लिया था। तो इस तरह से जो ब्रिटिशर्स का सॉल्ट लॉ था वो कहीं ना कहीं बॉयकॉटेड, बहिष्कार उसका कर दिया था। अब आते हैं साइमन कमीशन के बारे में जानते हैं और क्या डिमांड थी पूर्ण स्वराज की। ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे सम चेंजेस कर रखे थे जिसकी वजह से इंडियंस बहुत ज़्यादा परेशान भी थे और गवर्नमेंट में भी चेंजेस थे। 1928 में एक कमेटी आई सर साइमन के अंतर्गत, सर साइमन इसके हेड थे और इसको कहा गया साइमन कमीशन, उनके नाम पे इस कमीशन को साइमन कमीशन कहा गया। इसका बिगिन वर्किंग ऑन दिस, पर इसमें एक प्रॉब्लम ये थी कि इस कमीशन में कोई भी भारतीय नहीं था और इसी वजह से इंडियंस इस कमीशन से बहुत गुस्सा हो गए, क्योंकि ये कमीशन आया था वास्तव में जाने जानने की इंडिया में क्या प्रॉब्लम्स हैं और उसकी एक रिपोर्ट ये जाके ब्रिटेन में प्रस्तुत करते हैं। पर जहाँ ये आए इंडियंस की प्रॉब्लम जानने, प्रॉब्लम ये है कि इंडियंस की प्रॉब्लम जानने आए बट इस कमीशन में एक भी इंडियन नहीं था। तो इंडियंस को ये प्रॉब्लम थी कि हम कैसे मान लें कि ये जो चीज़ रिपोर्ट में लिखेंगे वो सच लिखेंगे, और यही वजह थी कि इंडियंस इसके विद्रोह में आ गए और उन्होंने डिसाइडेड कर लिया, ये तय कर लिया कि वो इस कमीशन का बहिष्कार करेंगे। उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशंस यानी जगह जगह जो है इस, इसके खिलाफ अपना प्रदर्शन स्टार्ट कर लिया और चिल्लाने लगे, स्लोगन बनाया साइमन गो बैक, यानी साइमन वापस जाओ, ये कमीशन वापस ले लो, चले जाओ यहाँ से। तो कांग्रेस नाउ डिसाइडेड, और फिर कांग्रेस ने डिसाइड किया कि वो पूर्ण स्वराज यानी कंप्लीट इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया इसका मतलब ये हुआ कि अब हमें अपने देश के लिए पूर्ण स्वराज यानी सेल्फ रूल, हमारा खुद का रूल चाहिए। अब आते हैं world war second and the quit India movement. देखिए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया था, तो आप एक बार ज़रूर देखिए क्योंकि ये थोड़े से दो चैप्टर बहुत कनेक्टेड हैं। ब्रिटिश ने अरेस्टेड किया था ten of thousands of people but could not crush the movement. तो ये जो विद्रोह चल रहा था तो इतने सारे इंडियंस को पकड़ा ज़रूर गया पर मूवमेंट फिर भी चलता गया। They were forced to introduce reforms, धीरे धीरे वो रिफॉर्म्स लाने लगे ताकि कहीं ना कहीं इंडियन सेटिस्फाई हो जाएं। 1935 में उन्होंने government of India act pass किया, जिसके अकॉर्डिंग जगह जगह पे कंट्री में इलेक्शन स्टार्ट हो गए। कांग्रेस ने मोस्ट प्रोविंसेस में इलेक्शन जीता और अपनी सरकार बनाई, बट पावर, बट यहाँ पे ध्यान रखिए कि ब्रिटिशर्स की इसमें ये चाल थी कि वो चाहते थे कि ठीक है आप इलेक्शन करो, अपनी गवर्नमेंट बना लो भारतीय, पर सुप्रीम पावर किसके हाथ में होगी, ब्रिटिशर्स के हाथ में होगी। वर्ल्ड वॉर टू में, वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट हुआ 1939 में और ब्रिटिश ने डिक्लेयर किया वॉर ऑन इंडियाज बिहाफ, यानी ब्रिटिश ने ये कह दिया कि इंडिया भी पार्टिसिपेट करेगा इस वॉर में बिना इंडियन लीडर से बातचीत किए हुए। तो कांग्रेस ने डिक्लेयर किया that India would not join the war until the British granted complete independence. तो कांग्रेस के जो लीडर्स थे उन्होंने साफ कह दिया कि इंडिया बिल्कुल भी इस वॉर में पार्टिसिपेट नहीं करेगा जब तक ब्रिटिशर्स जो है हमें हमारी स्वतंत्र, हमारी कंप्लीट इंडिपेंडेंस हमें नहीं देते। They had talks with the British, Indian leaders ने ब्रिटिशर्स से बात करी और ये जो बातचीत थी वो कहीं ना कहीं फेल हुई। Congress under the leadership of Gandhi एक न्यू मूवमेंट लॉन्च हुआ 1942 में अगस्त में, जिसका नाम था क्विट इंडिया मूवमेंट, यानी ब्रिटिशर्स यानी अंग्रेज़ों भारत छोड़ो। इसके बाद आते हैं Subhash Chandra Bose and the Indian National Army के बारे में जानते हैं। सुभाष चंद्र बोस वो फेमस क्रांतिकारियों में से थे जिन्होंने इंडिया के लिए बहुत लड़ाई लड़ी, इंडिया के स्वतंत्रता के लिए। सुभाष चंद्र बोस को पहले इलेक्टेड प्रेसिडेंट बने वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के दो बार। साथ ही उन्हें प्यार से नेताजी के नाम से बुलाया जाता था। आज भी इन्हें लोग याद करते हैं इनके बहादुरी के लिए। He was convinced that the British would never leave India peacefully. उन्होंने ये चीज़ साफ कह दी थी कि ब्रिटिशर्स कभी भी शांतिपूर्वक इंडिया को छोड़ के नहीं जाएंगे, इंडिया को वो कभी कंप्लीट इंडिपेंडेंस देंगे नहीं। इसके लिए वो जापान गए और उन्होंने एक आर्मी अपनी बनाई चालीस हज़ार इंडियन सोल्जर्स के साथ, जिसका नाम रखा आज़ाद हिंद फौज और इंग्लिश में इसको बोला गया इंडियन नेशनल आर्मी। देखिए यहाँ से जो मैंने हाईलाइटेड वर्ड्स किए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आगे तक कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आपसे पूछा जाएगा तो आप याद रखिएगा। अब आते हैं इंडिया बिकम्स फ्री, यानी इंडिया कब फ्री हो गया, कब स्वतंत्र हुआ। तो बाय the time जैसे वर्ल्ड वॉर सेकेंड एंड हुआ 1945 में, ब्रिटिशर्स ने रियलाइज़ किया कि कहीं ना कहीं अब वो इंडिया को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा उनका लॉस हुआ हर तरह से, और इंडिया में जिस तरह से इतना ज़्यादा विद्रोह था और वॉर में भी वो दो वॉर में पहले ही पार्टिसिपेट कर चुका था, तो कहीं ना कहीं जो एक इकोनॉमिकली पावर होती है वो धीरे धीरे कम हो गई।
फिर इस तरह के बार वो मूवमेंट होना, तो इनको कंट्रोल करना भी ब्रिटिशर्स के लिए काफ़ी मुश्किल होने लगा। द क्विट इंडिया मूवमेंट और जो इंडियन नेशनल आर्मी थी, उन्हों इन दोनों ने इतना परेशान किया एक तरह से ब्रिटिशर्स को कि वो खुद भी हिल गए। और डिवाइड एंड रूल पॉलिसी पर भारत को छोड़ने से पहले ब्रिटिशर्स ने डिवाइड एंड रूल पॉलिसी यानी बांटो और राज करो की स्ट्रैटेजी को अपनाया और सक्सेसफुली उन्होंने हिंदूज और मुस्लिम्स को डिवाइड कर दिया। कैसे कर दिया? इंडिया को उन्होंने स्वतंत्रता तो ज़रूर दे दी 15 अगस्त 1947 में, यानी 15 अगस्त 1947 में, बट उन्होंने देश का बंटवारा करके गए दो भागों में, इंडिया एंड पाकिस्तान। तो जिसकी वजह से आज भी हम इन दो कंट्रीज़ में कहीं ना कहीं बहुत प्रॉब्लम चलती हैं। तो आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। So thank you everyone and please like share and subscribe this channel for more updates.